हेलो एवरीवन, ये है staad pro tutorial series basic to advance day two. Day two में हम सीखेंगे staad pro के सारे टूल्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमने I S code select कर लिया था, ये भी मैंने बता चुका हूँ कि रिसेंट फाइल्स हैं यहाँ पे, यहाँ पे हेल्प है, न्यू प्रोजेक्ट पे हम क्लिक करते हैं, space day two, metre, kilonewton units, add beam, ये सारे टूल्स, ये इन सारी चीज़ों के बारे में बता चुका हूँ अपनी डे वन वीडियो में। ऐड बीम क्लिक किया, माउस ब्लिंक कर रहा है, बीम बनाने के लिए रेडी है, तो हम एस्केप बटन से हम इसको नॉर्मल कर लेंगे, ठीक है। ऊपर देखिए बहुत सारे आइकन्स हैं, एक एक करके सबको डिस्कस करते हैं। पहले ये सेकंड वाली स्ट्रिप जो है इसमें हम आते हैं। देखिए यहाँ पे आपका एक क्यूब बना हुआ है जिसका ये yellow portion, front portion yellow यानी कि फ्रंट व्यू है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो फ्रंट व्यू हमारा एक्टिवेट हो जाता है। देखिए यहाँ पे एक्स एंड वाई। इसके बाद ये बैक व्यू होता है, ये लेफ्ट, ये राइट, ये टॉप, ये बॉटम और ये आइसोमेट्रिक व्यू होता है, ठीक है। अब हम कोई स्ट्रक्चर बना देते हैं, ठीक है। अभी जो टूल मैं यूज़ कर रहा हूँ उसको मैं बताऊंगा थोड़ी देर बाद, अभी केवल इसको देखते हैं, ठीक है। आ, तो क्यूब का मतलब आप जान चुके हो, front view, back view, left, right, top, bottom, isometric. इसके बाद आता है रोटेट। ये टेम्परेरी रोटेशन, यानी कि मैंने अगर इसको रोटेट किया ऐसे तो देखिए क्लिक करते जाते रोटेट हो रहा है, पर इसका मतलब ये परमानेंट रोटेट हो गया, इसका मतलब ये नहीं, हम रोटेट इसलिए करते हैं केवल देखने के लिए, कहीं से हमें देखना है किसी पोर्शन को। और इसी चीज़ को आप, आप कीबोर्ड के जो एरो की हैं, डाउन की, अप की, लेफ्ट की, राइट की, इनसे भी रोटेट कर सकते हो। सेम वही काम करते हैं ये चारों। और ये आपका स्पिन करना है इस तरीके से, ठीक है। तो ये स्ट्रिप आप जान चुके हो क्यूब्स की, रोटेट के समझ गए हो। अब रोटेट के बाद एक आइकन आता है टॉगल। इसमें क्या होता है, अगर मैं इसे क्लिक करूंगा, किसी जॉइंट को सिलेक्ट करना पड़ेगा मुझे। किसी जॉइंट को मैंने सिलेक्ट किया और मैंने फिर इसको ऑन, ऑन किया। देखिए इस पर एक मैसेज आता है जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, control plus shift and click the node to change the centre rotation, ठीक है। Control shift change the node, इसका मतलब ये रोटेट हम करेंगे तो जिस पॉइंट को हमने ये किया है टॉगल व्यू, ये फिक्स हो जाएगा, ठीक है। यानी कि इस पर क्लिक करना है कंट्रोल शिफ्ट और मैंने इस नोड को क्लिक कर दिया, ये फिक्स हो गया जॉइंट। ये जॉइंट आपका फिक्स है। अब ये रोटेट होगा पूरा स्ट्रक्चर अबाउट this joint. देखते हैं, देखिए ठीक है, वो जॉइंट फिक्स हो गया। तो इस टूल का मतलब समझ गए, ओके। इसके बाद ये आता है आपका टूल डिस्प्ले होल स्ट्रक्चर, इससे होल स्ट्रक्चर डिस्प्ले हो जाता है। अगर मतलब आपने कैसे भी रोटेट किया हुआ है, इस पर क्लिक करोगे तो ठीक हो जाएगा, ओके। इसके बाद ये नॉर्मल आइकन्स हैं, मतलब नॉर्मल टूल्स हैं जो आपको हर सॉफ्टवेयर मिलते हैं। जैसे ये है आपका डायनामिक जूम, इस पर क्लिक करके अगर ऐसे आप ड्रैग करोगे तो जूम होके एक नई विंडो खुल जाएगी, वहीं पर जूम हो जाएगा। इसके बाद ये है, इस पर क्लिक करोगे आप तो दोबारा वापस उसी पर आ जाएगा, जैसे कि हमने ये जूम किया हुआ है इस विंडो में, और इससे प्लस, इससे आपका उसी पर आ जाएगा, इससे माइनस छोटा, फिर इससे उसी पर आ जाएगा। इससे कितने परसेंट डू कर दूंगा तो टू परसेंट जूम हो जाएगा, ठीक है। इससे क्या होगा आपका, आ, वापस आ जाएगा। इससे क्या होगा आपका फुल स्क्रीन हो जाएगा। इससे क्या होगा जूम बैक हो जाएगा। इससे क्या होगा हाथ से उठा के आपको स्ट्रक्चर कहीं रखना है। इससे क्या होगा आपको कहीं एक ही पोर्शन पे देखना है लेंस से, ठीक है। इससे क्या है आपका three D isometric view, render view. ये देखिए अभी कोई प्रॉपर्टी नहीं दी है इसलिए सिंगल लाइन स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। तो कोई प्रॉब्लम इसमें टूल्स में बहुत इजी टूल्स हैं, AutoCAD, staad pro, ETABS सभी में पाए जाते हैं लगभग ये टूल्स, ठीक है। अब आगे चलते हैं। जो आपके ये टूल्स हैं इनको हम लास्ट में डिस्कस करेंगे अगर हो सका तो, ठीक है। हम इनको करते हैं यहाँ से स्टार्ट। देखिए आप यहाँ पर देख रहे हैं टेबल, तो यहाँ पर टेबल आ जाएगा। अगर मैं नोट पे क्लिक करूँ, ओके करूँ, तो यहाँ से नोट की प्रॉपर्टी चली गई। अगर मैं नोट पे क्लिक करूँ, सेक्शन पे क्लिक करूँ, तो यहाँ पे उन सबकी प्रॉपर्टी टेबल्स में आ गई, ठीक है। इसके बाद आपका आता है यूनिट चेंज, यहाँ से यूनिट चेंज कर सकते हो। इसके बाद आता है आपका कट सेक्शन, आपको कहीं से सेक्शन को कट करना है, जैसे कि मेरे को करना है इसको, मैं चाहता हूँ इसको सेक्शन को कट करना। जॉइंट नंबर कौन सा है ये वाला मेरा, इस जॉइंट नंबर को आप पता करते हैं क्या है, इस नंबर से कट करते हैं टू, और ये कौन सा है आपका सिक्स, ठीक है। तो सेक्शन कट जॉइंट नंबर टू से, और प्लेन हमारा होगा, मैं इसे कट करना चाहता हूँ ऐसे, तो प्लेन हमारा क्या होगा वाई जेड, ठीक है। तो वाई जेड ओके, देखा ये कट गया वहाँ से, और वापस आना हो तो इससे आ जाएंगे वापस। इसके बाद आता है आपका ये सिंबल्स एंड लेबल्स, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, देखते हैं चलिए। देखिए यहाँ पे है, यहाँ पे देखिए सबसे पहला लेबल्स, अगर मैं नोड एन पे क्लिक करके अप्लाई करता हूँ तो नोड्स के नंबर आ जाएंगे, नोड्स की डिटेल आ जाएगी, फिजिकल प्रॉपर्टी आ जाएगी, सेक्शन की डिटेल, बीम नंबर। जैसे मैं यहाँ करता हूँ बीम नंबर अप्लाई तो बीम के नंबर आ जाएंगे। ओरिएंटेशन किया है तो क्योंकि हमने बहुत सारी चीज़ें अभी अप्लाई नहीं की है, तो कोई जैसे ओरिएंटेशन है बीम का, अगर मैं इसे अप्लाई करता हूँ तो अभी ये ओरिएंटेशन है, जब चेंज करेंगे तब फ़र्क पता चलेगा। यानी कि ये एक्सिस कौन सा एक्स, ये कौन सा जेड, ये कौन सा वाई, इस तरीके से ओरिएंटेशन पता चलेगा। लोड वैल्यू, लोड कुछ लगाया ही नहीं है हमने, ठीक है। तो इस सरफेस के बारे में, प्लेट्स के बारे में, जनरल है, ये सारे पे क्लिक करके ना ये डिस्प्ले हो जाती है प्रॉपर्टीज़, और हर चीज़ की अलग प्रॉपर्टीज़ दी हुई है। जैसे node, physical member, properties, beam, loading, plate, general, shear force, solid object. तो आगे चल के हम जैसे नोड की बात करेंगे, नोड पे चर्चा करेंगे, तो हम नोड्स की प्रॉपर्टी, फिजिकल मेंबर, इन सब के भी डिस्कस करेंगे। स्केल आपने जैसे देखा होगा, कभी-कभी हम लोड लगाते हैं तो उसका जो एरो है लोड का बहुत ही बड़ा, बहुत बड़ा जा रहा है, तो हम उसको यहाँ से छोटा कर सकते हैं। या हमने किसी का बेंडिंग मोमेंट देखा तो उसका बेंडिंग मोमेंट भी बहुत बड़ा बन रहा है ऐसे, तो उसको भी हम छोटा या बहुत छोटा बन रहा है दिखाई नहीं दे रहा, वहाँ से इस वैल्यू बढ़ा के हम बड़ा कर सकते हैं। ये कलर्स हैं, क्या चाहते हो आप, कौन से कलर में कौन सी चीज़ें आए। स्ट्रक्चर अगर फुल सेक्शन कर दोगे तो यहाँ पे पूरा थ्री डी आएगा, यहाँ पे आउटलाइन आएंगी थ्री डी की। इस तरह से ये प्रॉपर्टीज़ हैं, इनकी हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। फोर्स की लिमिट क्या है, मिनिमम मैक्सिमम, ये डाल सकते हैं हम। एनिमेशन जब फोर्स लगाते हैं तो डिफ्लेक्शन को एनिमेटेड के थ्रू देख सकते हैं, जो आगे हम बात करेंगे। और यहाँ डिज़ाइन रिजल्ट की बात है। देखिए जब मैंने इस पर स्केल्स पे क्लिक किया है, सिंबल्स एंड लेवल, तो बहुत सारी सेटिंग आई है। आप ये सोच रहे होंगे कि मैं डिस्कस तो कर नहीं रहा हूँ, केवल इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। हाँ, मैं इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ क्योंकि जब हम आगे staad pro basic to advance की टोटल सीरीज़ में आगे बढ़ेंगे तो वहाँ पे हम डिज़ाइन करेंगे तो इन चीज़ों का काम होगा। उस टाइम पे अगर मैं अभी सारी चीज़ डिस्कस कर दूँ तो भूल जाओगे। अगर हम इसे डिज़ाइन एनालाइज जब कुछ भी स्ट्रक्चर बनाएंगे तब यूज़ करेंगे, तो जब इसे स्लैब बनाएंगे तब ये यूज़ होगा, बीम के लिए ये यूज़ होगा, रिजल्ट देखेंगे तब ये यूज़ होगा, ठीक है। तो जब ये टाइम टाइम पे हम चीज़ें यूज़ करेंगे तो हम एक जनरल इंट्रोडक्शन है केवल। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और डिस्प्ले करते हैं तो यहाँ पे लेंथ आ जाएगी सबकी, रिमूव करना हो रिमूव, ओके। इससे आप मेज़र कर सकते हो नोड टू नोड डिस्टेंस, इसके बगल वाले से रिमूव कर सकते हो। ये क्वेश्चन मार्क तो आपको पता ही होगा। स्केल जो अभी मैंने कहा, जो स्केल वाला टैब है वो डायरेक्ट यहाँ से खुल जाएगा। ए जेड जो लिखा हुआ है यहाँ पे कुछ लिखना है आपको, ये लिखा आ गया, ठीक है। प्रॉपर्टी पेज देखिए इसमें क्या है, जैसे कि यहाँ पर ये जो आप देख रहे हो, यहाँ पर जो ये प्रॉपर्टीज़ हैं वही चीज़ यहाँ पर भी है।
दो दो जगह है, और वही चीज़ आपको यहाँ से भी मिल जाएगी, ठीक है। जैसे कि ये प्रॉपर्टी का है, ये कौन सी प्रॉपर्टी है आपकी, ये है आपका डिफाइन प्रॉपर्टी करना, ठीक है, यानी क्रॉस सेक्शन देना, तो वो तो यहाँ से भी आ जाएगी। देखिए प्रॉपर्टी देखो यहाँ आ गई, ये रही, ये विंडो तो खुली थी आपकी, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो अब नहीं खुलेगी क्योंकि पहले से खुली हुई है। इसी तरह सपोर्ट की प्रॉपर्टी यहाँ आ गई, आप यहाँ से खोल सकते हो, सपोर्ट यहाँ आ गई। बेटर है कि यहीं पर क्लिक करो, ठीक है, साइड में आते। उसी तरह से डिज़ाइन की प्रॉपर्टी जो है टाइप टाइम पे आपके ओपन जब होगी, जब कोई स्ट्रक्चर बन के एनालाइज होगा। ये रोटेशन जूम के टूल्स हैं, ये आपका बीम बनाने के लिए, इस पर क्लिक करते हैं तो ऐड बीम होता है। देखिए इससे प्लेट बनती है, इससे सरफेस बनती है, इससे सॉलिड ऑब्जेक्ट बनता है, इससे ग्रिड ऑन ऑफ होती है, इससे नोड इंसर्ट होता है, जैसे कि इन दोनों बीम, इस बीम के बीच में नोड इंसर्ट करना हो, ठीक है। यहाँ से मैशिंग होती है, मैशिंग में ओपनिंग होती है। ये टूल बहुत अच्छा टूल है, ट्रांसलेट करता है बीम्स को, ये रोटेशनल करता है, ये मिरर का काम करता है जो AutoCAD में आपने देखा होगा, ये रोटेट करता है परमानेंट, और ये आपका इस जो प्लेट है उसकी मैशिंग करता है, ये आपका स्ट्रेच करता है मेम्बरों कहीं गैप रह गया। ये रिजल्ट है सारे यहाँ पे, shear force in X and Y in Z, moment in X Y and Z, ठीक है। ये स्ट्रेसेस है, ये प्लेट स्ट्रेस है, ये मोड शेप है, सॉरी डिफ्लेक्शन है, ये मोड शेप है, ये एनिमेशन का है आपका, और यही चीज़ें सारी यहाँ पर भी हैं। तो ये टूल्स हैं आपके यहाँ पे। तो मैं इस स्ट्रक्चर को कंट्रोल ए प्रेस करता हूँ, कीबोर्ड से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर एक ये टेक्स्ट लगा हुआ है, इसको भी हम हटाते हैं। देखिए टेक्स्ट हटाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से लगता है टेक्स्ट का कोई कर्सर होना चाहिए इसको सेलेक्ट करने के लिए। देखिए यहाँ पर है, ये रहा सिलेक्ट टेक्स्ट, सेलेक्ट किया, कीबोर्ड से हमने डिलीट कर दिया, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं इस ट्रांसलेट टूल से। ये किस काम आता है, ये इसी से सारे स्ट्रक्चर बनेंगे आपके। तो इसको यूज़ करने की कंडीशन है कि एक जॉइंट होना चाहिए। तो जॉइंट बनाना है, जॉइंट कैसे बनाएंगे हम, हम ग्रिड को ऑन करते हैं और ज़ीरो ज़ीरो पे एक बार क्लिक करके ग्रिड को क्लोज कर देते हैं। एक जॉइंट बन गया। कहाँ है जॉइंट? जॉइंट दिखाई नहीं दे रहा, उसके लिए क्या आपको प्रेस करना है, शिफ्ट प्लस के। अगर जॉइंट आपको विजिबल ना हो तब ये आपको प्रेस करना है, ठीक है। तो मैंने शिफ्ट प्लस के प्रेस किया, जॉइंट आ गया। जॉइंट किससे सेलेक्ट होगा, नोट कर्सर से। नोट कर्सर से सेलेक्ट किया। अब इस टूल को हम यूज़ करते हैं ट्रांसलेट रिपीट टूल को। इसको साइड में उठा के रखते हैं। देखिए मुझे बनाना क्या है, इस जॉइंट से एक मेंबर बनाना है।
फिर एक और मेंबर बनाना है, फिर एक और मेंबर बनाना है। इस तरह से मुझे मेंबर बनाने हैं। कितने मेंबर हो गए? वन टू थ्री। ये डायरेक्शन कौन सी है? एक्स। नंबर ऑफ मेंबर थ्री और इसकी लेंथ कितनी है? पाँच मीटर, पाँच मीटर, पाँच मीटर। ये मुझे इससे बनाना है। तो डायरेक्शन एक्स है तो यहाँ सेलेक्ट क्या करेंगे? एक्स। कितने बीम्स हैं? एक दो तीन, तो यहाँ कितने करेंगे हम सिलेक्ट? तीन। और कितनी स्पेसिंग है? पाँच। ठीक है, और आपस में जॉइंट लिंक है तो मेंबर बन रहा है तो लिंक पे क्लिक करेंगे। इतना करके ओके करोगे तो आपका ये बन जाएगा। देखते हैं, एक्स यहाँ पे तीन सिलेक्ट, पाँच लिंक, जॉइंट सिलेक्ट है, ओके। अच्छा, हमने यहाँ पर जो है क्या कहते हैं, स्केल में जाके हमने यहाँ पे टिक किया था लेबल्स में बीम ओरिएंटेशन, इसको ऑफ कर देते हैं। देखिए ओरिएंटेशन आ रहा है। शिफ्ट प्लस बी से होता है beam number, shift plus N से होता है नोड नंबर। तो मुझे कितने बीम बनाने थे? एक दो तीन। ये क्या है? नोड का नंबर, और ये क्या है आपका बीम का नंबर। ठीक है, हमने सेलेक्ट किया था ये जॉइंट और स्टेप थे थ्री, तो वन स्टेप, फिर ये टू स्टेप और ये थ्री स्टेप। ठीक है, और हमने लिंक किया था तो बीच में ये मेंबर भी जॉइंट हो गया। तो इस तरह से स्ट्रक्चर बन गया। अब इसी को अगर मैं ऐसे करना चाहूँ, इसी को मैं चाहता हूँ कि ये ऐसे बन जाए स्ट्रक्चर, सॉरी ये नहीं होगा, मतलब मैं चाहता हूँ कि ऐसे एक और इसके बगल में बन जाए, ऐसे तीन मेंबर कनेक्टेड इससे। तो ये डायरेक्शन कौन सी है? जेड। और ये लाइन कितनी बार कॉपी हो रही है? एक बार। और कितना? चार मीटर ले लेते हैं स्पेसिंग। देखिए सेलेक्ट किया कंट्रोल ए से, टूल को एक्टिवेट किया, जेड डायरेक्शन चार मीटर, वन स्टेप लिंक और ओके, ये बन गया। इसी को अगर मैं आइसोमेट्रिक व्यू में देखूं और कंट्रोल ए सेलेक्ट करके दोबारा जाऊं वाई डायरेक्शन में टेन स्टेप थ्री स्पेसिंग लिंक, तो क्या होगा? ये वाई डायरेक्शन में जाएंगे, देखते हैं कैसे। ये देखो बीम नंबर और नोड नंबर हटा देते हैं। इसको मैंने सेलेक्ट किया था ten step, one two three four five six seven eight nine ten और स्पेसिंग चार मीटर। मेजर करके देख लें एक बार, देखिए तो ये था day two staad pro tutorial. अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करना ना भूलें कि आप स्टैट में क्या चाहते हो, ETABS में आपको किस तरह के ट्यूटोरियल चाहिए, क्योंकि मैं सभी के ट्यूटोरियल अपलोड कर चुका हूँ। कोई स्पेशली आपको किसी एक फंक्शन या किसी एक चीज़ टूल्स के बारे में जानना है तो प्लीज़ कमेंट करें, मैं विद इन टू डेज़ उसकी वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। कुछ लोगों ने कमेंट किया है पर टाइम नहीं मिल पाया है और मैं आज कोशिश करूँगा वीडियो बनाने की, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे आप आने वाली वीडियो को भी देख सकें। बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you.